नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका himachal learners hub में। आज हम बात करेंगे लेटेस्ट recruitment की जो कि navodaya vidyalaya samiti में निकली गई हैं। तो ओवरऑल सारी रिक्रूटमेंट्स निकली हैं वेरियस डिपार्टमेंट्स की, जहां पे बात की जाए असिस्टेंट कमिश्नर की हैं, जूनियर इंजीनियर की हैं, मल्टीटास्क की हैं, एनवीएस की हैं, junior secretariat assistant की हैं, कंप्यूटर ऑपरेटर की हैं, stenographer की हैं और staff nurse की भी हैं। तो इनमें से जो भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वैकेंसीज़ हैं, जिनके, अ, नंबर ऑफ वैकेंसीज़ ज़्यादा हैं, उनकी मेनली हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं फीमेल staff nurse की। तो इसमें भी काफ़ी अच्छी वैकेंसीज़ हैं। अगर आपके किसी रिलेटिव ने या फिर आपने staff nurse का कोर्स किया हुआ है तो आप इस वैकेंसी को फिल कर सकते हो। लास्ट में जाके हम क्वालिफिकेशन भी देखेंगे, साथ में इसका ग्रेड पे, पे स्केल सब कुछ देखेंगे कि कितना पे स्केल है। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वैकेंसी जो यहाँ पे निकली है वो है junior secretariat assistant. यहाँ पे आप देख सकते हो पोस्ट कोड 12 है। तो ये इसका कैडर jnv के अंडर है, that is Jawahar Navodaya, जो jawahar navodaya vidyalaya। यहाँ पे अनरिजर्व्ड की बात करें तो 254 पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस की 62 हैं, ओबीसी की 167, वहीं एससी की 93, एसटी की 46 और टोटल वैकेंसीज यहाँ पे होगी 622। मतलब बहुत अच्छी वैकेंसीज हैं, बहुत ज़्यादा पोस्ट हैं, 622 टोटल पोस्ट हैं। हर एक एक्सपेक्ट पे बात करेंगे यहाँ पे कि क्या-क्या सिलेबस रहेगा, क्या ग्रेड पे है। तो नेक्स्ट बात करते हैं पे स्केल की। पे स्केल आप यहाँ पे देख सकते हो फीमेल staff nurse का। एज भी देख सकते हो, अप टू 35 इयर्स की एज अगर आपकी है तो आप भर सकते हैं। साथ में अगर आपने ट्वेल्थ प्लस कोई भी 3 साल का डिप्लोमा किया हुआ है या सर्टिफिकेट है आपके पास नर्सिंग का, तो आप इस पोस्ट को जो है वो फिलअप कर सकते हैं। बाकी डिज़ायरेबल नॉलेज है कि आपको जो है वो, अ, रिलीजनल नॉलेज होना चाहिए लैंग्वेज का। नेक्स्ट, नेक्स्ट वैकेंसी की बात करें हम जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें 622 पोस्ट हैं, वो है junior secretariat assistant की। पे स्केल यहाँ पे देख सकते हो आप कितना पे स्केल है, कितना ज़्यादा पे स्केल है इनका, क्योंकि सेंटर की जॉब है ये। और एज फैक्टर यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 18 से लेके 27 के बीच में आपकी अगर एज है तो आप इसको भर सकते हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन यहाँ पे ट्वेल्थ बेस है। अगर आपने प्लस टू करी हुई है तो आप फिलअप कर सकते हो पोस्ट को। साथ में आपकी कंप्यूटर में स्पीड अच्छी खासी होनी चाहिए, मतलब 30 वर्ड्स पर मिनट कंप्यूटर में स्पीड होनी चाहिए आपकी इंग्लिश में, और हिंदी में जो है वो 25 वर्ड्स पर मिनट स्पीड होनी चाहिए।
डिज़ायरेबल इनका भी यही है कि आपके पास जो है वो सिक्स मंथ्स का डिप्लोमा होना चाहिए, अगर नहीं भी है तब भी चलेगा। साथ में अकाउंट्स का एक्सपीरियंस हो आपके पास तब और भी अच्छा है। तो बाकी बात करते हैं कि आप इस फॉर्म को कहाँ से फिल कर सकते हो और साथ में क्या-क्या सिलेबस रहेगा इसका। तो सिलेबस की बात करें तो दो स्टेजेस में ये पेपर होगा। पहला जो है रिटन एंड सेकंड वन आपका होगा टाइपिंग टेस्ट। ओके, तो रिटन के लिए मेनली ये 130 नंबर का पेपर होगा, ढाई घंटे की टाइमिंग रहेगी। यहाँ पे पार्ट्स में डिवाइड है, पांच पार्ट्स में। 20 मार्क्स की मेंटल एंड रीजनिंग एबिलिटी आएगी, 20 मार्क्स का मैथ आएगा, साथ में 30 मार्क्स की जनरल अवेयरनेस आएगी और जो लैंग्वेज है वो भी आएगी साथ में 13 मार्क्स की, 15 मार्क्स की हिंदी एंड 15 मार्क्स की इंग्लिश। उसके बाद बेसिक कंप्यूटर नॉलेज अगर आपका है तो 30 मार्क्स कंप्यूटर के क्वेश्चंस के होंगे। नेक्स्ट इनका टाइपिंग टेस्ट होगा। अगले स्टेप की बात करें तो ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप देख सकते हो। अगर आप यहाँ पे जाते हो तो आपको वेरियस जितनी भी रिक्रूटमेंट्स निकली हैं वो आपको वेबसाइट पे मिल जाएगी और वहाँ से आप फिल कर सकते हो। अगर यहाँ पे फ़ीस की बात करें तो फ़ीस बहुत हाई फाई रखी हुई इन्होंने। अगर आप staff nurse के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आप देख सकते हो 1200 फ़ीस है और बाकी जैसे जेई वगैरह हो गया या फिर junior secretariat assistant हो गया तो उसके लिए एक हज़ार रुपया फ़ीस है। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो रजिस्ट्रेशन जो थी तो ट्वेल्थ ऑफ जनवरी से ओपन हो गई थी और ख़त्म कब होगी तो टेंथ ऑफ फरवरी को ये ख़त्म हो जाएगी। तो ये सब था इस वैकेंसीज़ के बारे में। अगर आपको ये नोटिफिकेशन चाहिए पूरी ऑफिशियल नोटिफिकेशन तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको गूगल ड्राइव में एक लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इस सारी नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल.